जब तक कोरोना बहुत फैला था हमने ओनलाइन शोपिंग की ये बहुत अच्छी बात थी पर अपसी थोड़ी कंट्रोल में आ रही है तो हमको अपने आसपास के लोकल वेंडर्स को लोकल शोप कीपर को जाकर बिजनस देना चाहिए कोरोना की गाइडलाइन का पालंग करते ह हुए अगर हम उनको बिजनस देते हैं तो फाइदे होते हैं एक उनको भी बिजनस मिलता है दूसरा हमारे देश का अर्थ तंत्रा ठीक होता है सो लेट्स वोकल फो लोकल लेट्स में कवर इंडिया आत्मा निर्बर इस चोटी से लाइफ में हो सके उतने प्लेस देख लेने चाहिए नमस्कार मैं सोनिया स्वागत है आपका मेरी चनल लियो नास किंग्डम में मेरे एक वियोवर की रिक्वेस्ट थी कबसे के पूझ की बाजार का एक वीडियो बनाओ तो आज हम बूझ व्लोग की सीरीज में देखेंगे बूझ की बाजार डिवेलिपिंग बूझ के शॉपिंग मॉल्स का वीडियो आपने देखा आज मैं दिखाती हूँ बूझ का ओल्टाउन एरिया बूझ के पुराने शॉपिंग मार्केट्स जो बहुत सालों से ऐसे ही है और यहाँ पे कभी भी जाओ आप इतना ही रश होता है यह एरिया कहा जाता है तडाव शेरी कपड़े की कोई भी आइटम आपको लेनी हो तो यहाँ पे मिल जाएगी यह तडाव शेरी एरिया स्पेशली लेडिज शॉपिंग के लिए जाना जाता है यहाँ पे आपको सभी तरह के लेडिज गावमेंट्स, शूज, सेंडल्स, ओर्णामेंट्स, कोस्मेटिक्स जैसी सारी लेडिज आइटम मिल जाएगी गुजरती में तलाव का अर्थ होता है तालाव यहाँ पे बारिश का पानी बहुत बर जाता था इसलिए इस शेरी का नाम तडाव शेरी रखा गया गोल्ड पूज के रास्ते और गलियां आप देख सकते हो के कितने नेरो है इसलिए यहाँ पे बारिश बहुत हो जाता है पराग है यह मेरे साथ आर्टिस्ट है यह एक्टिंग भी करते हैं मोडलिंग भी करते हैं यह उनकी शोप है अगर आप बूज आ रहे हैं तडाव शेरी में आए हैं तो उनकी शोप पर ज़रूर आए झाल आता है पार्किंग की बहुत प्रोब्लम होती है इस एरिया में आप आ रहे हो शोपिंग करने तो गार्डी आपको ठीक से पार्क करनी पड़ेगी कि अचर्चं में अचरी कर से डना रहे हो शोब्लम हो शोपिंगे। झाल झाल इस सारी शोप साथ बजे तक ही ओपन होती है अगर आप शोपिंग करने आना चाहें तो साथ बजे से पहले ही आए झाल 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 ये वाइट बिल्दिंगे ये एडिया कहा जाता है वाणियावार ये पूरा एरिया वाणियावार कहा जाता है क्लोट की शोपिंग के लिए ये एरिया भी बहुत अच्छा है क्लोट झाल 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 यही रीजन है झाल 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 यही रीजन है